hello बच्चों, welcome to my YouTube channel Jojas study. मैं हूं Jyoti Gupta. मैं लेकर आई हूं एट्थ क्लास की मैथ्स, जिसकी एक्सरसाइज है 11.2 और क्वेश्चन है हमारा पांचवा। तो पांचवा क्वेश्चन जो है वो हमसे कह रहा है किसी समचतुर्भुज के विकर्ण 7.5 सेंटीमीटर एवं 12 सेंटीमीटर हैं, इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो समचतुर्भुज क्या कैसा चतुर्भुज होता है? यहाँ एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसे हम समांतर चतुर्भुज भी कह देते हैं। पर फ़र्क इसमें होता है कि समांतर चतुर्भुज की तरह इसमें क्या होता है कि आमने सामने की भुजाएं तो समांतर होती हैं, पर सारी भुजाएं जो होती हैं वो हमारी समान होती हैं। इन्होंने भुजा की जो लंबाई है वो दी नहीं है, ठीक है, पर इन्होंने विकर्ण जो है वो दे दिया है। एक विकर्ण जो है वो हमको दिया है 7.5 सेंटीमीटर का और दूसरा विकर्ण जो है वो हमको दिया है 12 सेंटीमीटर का। तो विकर्ण की लंबाई जो है वो हमको दे दी गई है। अब हमें क्या निकालना है? क्षेत्रफल निकालना है। ठीक है, क्षेत्रफल निकालना है तो हम सबसे पहले यहाँ लिख देंगे सम चतुर्भुज का विकर्ण। ठीक है, तो विकर्ण जो है हमारा पहला वाला विकर्ण, उसे हमने डी डी वन बोला है, इसकी लंबाई है 7.5 सेंटीमीटर। दूसरा विकर्ण जो है जिसे डी टू बोला है उसकी लंबाई है 12 सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमें क्षेत्रफल निकालना है तो हम यहाँ लिखेंगे सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल जो होता है वो हमारा होता है एक बटे दो D one into D two. ठीक है, ये होता है हमारा क्षेत्रफल। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे वन बाई टू लिखेंगे। डी वन जो है वो हमारा 7.5 है, डी टू जो है वो हमारा 12 है। दो एक कम दो, दो छंग बारह, इस तरीके से काट लेंगे। अब हम 7.5 की गुणा कर देंगे 6 से। ठीक है, तो हमारा क्या आएगा, छः पंचे तीस और छः सत्ते बयालीस, बयालीस और तीन हुआ हमारा पैंतालीस। एक अंक के पहले दशमलव है तो यहाँ भी एक अंक के पहले दशमलव लगा दिया और यहाँ पे हमारा सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ये क्षेत्रफल है तो दशमलव के बाद सिर्फ जीरो लगा है, तो इसको हम 45 सेंटीमीटर स्क्वायर भी कह सकते हैं। ठीक है, तो यही जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, सम इस सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या आ जाएगा, 45 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो क्वेश्चन जो है वो हमारा कंप्लीट हो गया है। उम्मीद है क्लास जो है वो आपको अच्छी लगी होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।